नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से कुछ ऐसे समर फ्लावरिंग प्लांट्स शेयर करने वाला हूं जिन्हें एक बार आप लाकर अपने गार्डन के अंदर लगाएंगे तो सालों साल ये आपके गार्डन के अंदर फूल देते रहेंगे। ये ना कि देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं, बल्कि जो है इन प्लांट्स के आने से आपके गार्डन के अंदर फूलों की कमी कभी नहीं होगी। चलिए बिना देरी किए हुए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। सबसे पहला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है मैरीगोल्ड का। मैरीगोल्ड ये मेरा जाफरी वैरायटी का है और अभी आप लोगों को जो दिख रहा होगा वो नज़ारा देख मैं सामने से देख रहा हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बस इनके पास बैठा रहूँ और इनको ऐसे देखता रहूँ। बहुत ही प्यारे प्यारी फ्लावरिंग इनके अंदर हुई है। जैसे ही इनके फ्लावर्स थोड़ा मैच्योर हो जाएं इस तरीके से इनको तोड़ कर हटा दीजिए। प्लांट के अंदर भी देखने में ये अच्छे नहीं लगते हैं। साथ ही साथ प्लांट जो है इनके बीजों को पूरी तरीके से पकाने में बहुत सारी एनर्जी जो है वो लगा देता है। तो इनको ऐसे तोड़कर हटा लीजिए। उसके बाद जो है इनको ऐसे ही रख के जो है कुछ दिन सूखने दीजिए अच्छे से, और जब ये अच्छे से सूख जाएं तो इनके अंदर से इनके बीज को निकाल लीजिए और उन बीजों को जो है बाद में आप आसानी से प्रोपगेट करके नए पौधे इनके बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं, जैसे कि मैंने तैयार किए हैं। ये सारे मेरे घर के जो आ, मैंने प्लांट तैयार लेके आके नर्सरी से लगाए थे, ये उन्हीं की सीड से तैयार प्लांट हैं सारे के सारे। और देखिए एक ये कलर है, एक ये है, एक ये है और एक कोई कलर और होगा। तो मतलब टोटल जो है, हाँ एक ये सीड है, एक ये वाला। तो टोटल जो है वो चार सेट के अंदर ये ग्रो हो रहे हैं। ये वाला है, बहुत ही प्यारा है। तो आप भी जो है मैरीगोल्ड को लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं और इस तरह से इनके सूखे हुए फूलों से नए फूल जो हैं आप, आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अगला प्लांट जो है ये है गिलाडिया का। गिलाडिया के फूल मैं आप लोगों को दिखाऊं, ये है। मैं इसके अलावा मैं अभी हाल में ही येलो कलर भी इसी वजह से लेके आया हूँ, जिससे बाद में मैं उनके सीड्स से जो है वो नए पौधे बना सकूँ। देखिए इनके फ्लू जो फ्लावर्स होते हैं फ्लावरिंग के बाद इस तरीके से सूख जाते हैं और उनके अंदर ये सीड बने हुए हैं। इन सीड्स को कलेक्ट करके जो है आप इनसे नए पौधे जो है बहुत आसानी से तैयार कर सकते हैं। और अगर आप नहीं भी तैयार करेंगे ना तो ये जहाँ तहाँ गिर गिर के जो है अपने आप नए पौधे बनाते रहते हैं। ये मेरा पिछले साल का ही पौधा है, अब ये फ्लावरिंग पर आ रहा है, इसे मैंने बड़े पॉट के अंदर लगा दिया है। बाकी ये जो पिछले साल के मेरे मैच्योर प्लांट हैं, ये इसी पॉट के अंदर आठ आठ इंच के पॉट के अंदर बहुत समय से जो है वो लगे हुए हैं। ये ये है आपका, देखिए ये नई सीडलिंग से तैयार जो नई पौध हैं वो हैं। तो गिलाडिया भी आप लगाइए, एक बार लगाएंगे फिर सालों साल आपके गार्डन के अंदर बना रहेगा। अगला प्लांट है गोमफेरना का। गोमफेरना भी जो है वो तीन कलर में आपको ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। एक ये जो है इसका पिंक कलर, मैजेंटा कलर, इसका ये पिंक कलर और वाइट। वाइट मेरे पास नहीं है, बाकी ये दो कलर्स मेरे पास हैं। और पिंक वाला जो है, ये वाला कलर जो है, इसके अंदर भी देखिए ऐसे सीड्स बनते हैं। जब ये थोड़ा फूल इसके मैच्योर हो जाते हैं, मैच्योर हो क्या जाते हैं, मेरे काफ़ी सारे हो गए हैं। तो इस तरीके से इनको आप स्प्रिंकल कर देंगे कहीं भी अपने गार्डन के अंदर, तो ये बहुत आसानी से जो है ग्रो हो जाएंगे। चाहे तो ऐसे ही अपने पॉट के अंदर भी आप ऐसे स्प्रिंकल करके ग्रो कर सकते हैं। और यही कलर जो है ये वाला मेरे पास देखिए, एक ये, एक ये और ये तीन चार पॉट इधर रखे हुए हैं। इस वाले के अंदर मैं ढूंढ रहा हूँ, अगर इसके भी मैच्योर प्लांट सीड्स मुझे मिल जाते हैं तो इसको भी मैं अपने गार्डन के अंदर जो है और ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि ये भी देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। तो गोम्फेरना जो है अगला प्लांट है। इसके बाद अगला प्लांट है मैक्सिकन पिटूनिया का। मैक्सिकन पिटूनिया पिटूनिया जैसा ही बिल्कुल खिलता है, बस होता क्या है ये थोड़ा वाइल्ड ज़्यादा होता है। जहाँ कहीं भी आप इसको लगा देंगे फिर उसके बाद ये ऐसा ग्रो होता है, ऐसा ग्रो होता है कि फिर जल्दी ख़त्म नहीं होता। और आपके गार्डन में ही नहीं बल्कि दूर दूर तक जो है, जहाँ तक हवा इसको उड़ा कर ले जा पाती है, ये ग्रो होता रहता है। देखिए ये दो प्लांट मेरे एक जगह ग्रो हुए थे, मैंने निकाल लिया है। और चलिए इसके मदर प्लांट को दिखाते हैं कितना बुसी हो रखा है ग्राउंड पर वो। ये देखिए ये मदर प्लांट है इसके, और इसमें दो कलर आपको मिल जाएगा। आ, मेरे पास एक ये पर्पल कलर जो खिलता है, अभी देखिए कलियां काफ़ी सारी बनी भी हुई हैं, और एक पिंक खिलता है इसी में। ये देखिए ये ये जो फ्लावर फेड हुआ है ये पिंक कलर का था। ये यहाँ पे देखिए ये कली बनी हुई है। तो मेरे पास दो कलर्स हैं और दोनों ही खूब ज़्यादा जो है वो ग्रो होते रहते हैं। इसके बाद अगला प्लांट जो है ये है पोर्चुलाका और पर्सलेन का। यहाँ पर देखिए मैंने काफ़ी सारी cuttings जो है वो लगा रखी हैं। ये पोर्चुलाका है और मैंने अलग अलग कलर अलग अलग पॉट में लगाए हैं। एक कलर ये है मेरे पास, एक ये है और एक वो है। और पर्सलेन भी मेरे पास दो कलर थी, पता नहीं कौन सी किस में लगी हुई है। एक मैंने इसमें लगाया, एक मैं इसमें लगाया। ये भी अगर एक बार गार्डन में आ गई और आप जो है इनको विंटर के अंदर थोड़ा सेव करके रखते गए तो फिर ये नेक्स्ट सीजन जो है अपने आप कटिंग से जो है ग्रो हो जाएंगी। नहीं तो जिस पॉट में आप छोड़ के रखेंगे उसमें ये अपने आप ग्रो होती रहेंगी। अगला प्लांट है रजनीगंधा। ये बीज से तो नहीं ग्रो होता, लेकिन इसके बल्ब जो हैं वो इतनी तेज़ जो है वो मल्टीप्लाई होते हैं कि ये कब एक से सैकड़ों बन जाते हैं आपको पता नहीं चलेगा। मेरे पास देखिए एक पॉट ये था और अब मैं दो पॉट मैंने इसके इसके जो है इस टाइम पर लगा लिए हैं। इसी तरीके से रेन लिली भी जो है ये बल्ब से ही ग्रो होती है। देखिए मेरे पास ये दो पॉट रेन लिली के यहाँ पे हैं, दो यहाँ पे हैं। और मैंने किया क्या था कि एक ही पॉट के अंदर सिर्फ छः बल्ब लगाए थे और आज मेरे पास इतने ज़्यादा जो है मैंने लगा भी लिए हैं और काफ़ी सारे मेरे पास रखे भी हुए हैं। तो ये दोनों भी जो है रेन लिली और रजनीगंधा भी आप लगा सकते हैं पोर्सुला का पर्सलेन कटिंग से, और ये बल्ब से ग्रो होंगे।
इसके बाद समर का एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट जिसके बारे में मैं समय समय पर वीडियो शेयर करता रहता हूँ। मेरे पास इसका तीन कलर था और अभी भी मैंने इसको बहुत लंबे समय से बचा कर रखा हुआ है। मेरे पास लगभग चार सालों से ये वाइट कलर है और देखिए मैंने इसकी अगले जनरेशन को भी जो है वो तैयार किया है। इनको मैं मैक्सिमम कटिंग से लगाता हूँ, बाकी सीड से भी अगर तैयार हो जाते हैं तो फेंकता नहीं। देखिए ये सीड से ग्रो हुआ पौधा है जो अब मैं पॉली बैग में मैंने लगाया है और ये फ्लावरिंग पर आ गया है। ये मदर प्लांट है पिंक मैजेंटा कलर का, सॉरी पर्पल कलर का। इसको मुझे लगाना है कटिंग से और बाकी इसके इतने सारे सीड्स ग्रो हुए हैं, लेकिन मुझे पता है कि मैक्सिमम टाइम इनके सीड्स जो हैं वो थोड़ा वाइल्ड हो जाते हैं, मतलब इस तरीके से देसी में थोड़ा थोड़ा करके कन्वर्ट हो जाते हैं। तो मैं करूँगा क्या, इसको कटिंग से ही लगाऊंगा। बाकी देखूंगा अगर इनमें इनकी cuttings बची हुई होंगी तो फिर कटिंग भी नहीं लगाऊंगा। बाकी ये तो पर्पल कलर है, मुझे देखने में बहुत स्पष्ट जो है वो पता चल रहा है। तो बिंका जो है इसको भी आप सीड से और कटिंग से ग्रो करेंगे तो आपके गार्डन में ये सालों साल बने रहेंगे। देखिए अभी मैंने चार कल रिपोर्ट किए हैं और दो मेरे पास अभी भी रिपोर्टिंग के लिए बचा हुआ है। इसके बाद समर फ्लावरिंग प्लांट में ये कॉक्सकॉम का प्लांट है, मुर्गा कलगी जिसको बोलते हैं। ये भी जो है अगर आप एक बार लाकर लगाएंगे तो इतने सारे सीड बनाता है ये कि आप इसको यहाँ से कट कर देंगे तो फिर साइड से ग्रोथ करके फ्लावरिंग पर आ जाता है। तो ये भी बहुत सारे सीड बनाता है। एक बार अगर आप ला के ऐड करेंगे तो सालों साल आपके गार्डन के अंदर ये अच्छे से फूल देता रहेगा। यहाँ पर ये मेरे पास जो है इसके दो प्लांट हैं। इसके बाद अगला प्लांट जो है ये फ्लावरिंग तो नहीं करता है, लेकिन फ्लावर से भी कम नहीं होती इसकी खूबसूरती। ये है कोचिया का। देखिए अभी मदर प्लांट की जो स्टेम्स हैं वो बची हुई हैं, सूखी स्टेम, और ये अपने आप उन्हीं के सीड्स से ग्रो हो गया है और मैंने उसको जहाँ पर उखाड़ कर फेंका वहाँ और ज़्यादा ग्रो हुआ है। ये मैंने एक जो है देखिए निकाल कर लगा दिया था ग्रो बैग में, और बाकी इसके अंदर है। अभी मैं इसको लगाना शुरू भी करने वाला हूँ। ये देखिए जहाँ पर इसको मैंने निकाल कर फेंका यहाँ पर कितने सारे ग्रो हो गए हैं, और जहाँ जहाँ तक इसके सीड्स उड़कर जा पाए हैं वहाँ भी ये जम गया है। इसके अलावा सूर्यमुखी है और भी बहुत सारे समर फ्लावरिंग प्लांट हैं। कॉमनली जो हम मैं लगाता हूँ वो मैंने आप लोगों को सजेस्ट करे हैं। आप लोग भी इन प्लांट्स को जो है वो लाकर लगा सकते हैं, और ख़ास तौर पर मैरीगोल्ड जो कि मुझे और जो है मेरे घर पर भी सबको बहुत पसंद आ रहा है। खैर मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिएगा। Bye bye and take care.